गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम लोग केमी ऑस्मोटिक थ्योरी के बारे में अध्ययन करेंगे। हिंदी में इसे हम रसायन परासरणी सिद्धांत भी कहते हैं। इससे पहले वाले वीडियो में मैंने आपको ETS electron transport system के बारे में जानकारी दी थी और ये भी बताया था कि किस प्रकार इलेक्ट्रॉन विभिन्न माध्यम से होता हुआ ऑक्सीजन से संयोजित होकर जल का निर्माण करता है और उसी दौरान एटीपी या जिसे हम एनर्जी कहते हैं उसका निर्माण होता है। अब किस प्रकार माइटोकॉन्ड्रिया की जो मेम्ब्रेन होती है, इनर मेम्ब्रेन और आउटर मेम्ब्रेन, या हम कह सकते हैं कि इनर मेम्ब्रेन के अंदर का स्थान और बाहर का स्थान इलेक्ट्रॉन के प्रवाह में किस प्रकार की भूमिका निभाता है और किस प्रकार से एटीपी का निर्माण होता है, इसके लिए पी मिशेल नामक वैज्ञानिक ने 1961 में इस थ्योरी को दिया था, जिसे हम केमी ऑस्मोटिक थ्योरी या रसायन परासरणी सिद्धांत कहते हैं। यह सिद्धांत ऑक्सीडेटिव और फोटोफॉस्फोराइलेशन दोनों में इस सिद्धांत को लागू किया गया है, यानी किस प्रकार दोनों के अंदर एटीपी का निर्माण होता है उसके लिए ये सिद्धांत दिया गया है। इससे पहले आपको थोड़ी सी जानकारी ये होनी चाहिए कि <clears throat> भीतरी कला जो है माइटोकॉन्ड्रिया की वो किस प्रकार से व्यवस्थित होती है और किस प्रकार से एटीपी का निर्माण हुआ था। यहाँ पे इस डायग्राम से आप केमी ऑस्मोटिक थ्योरी को अच्छी तरह से समझ सकते हैं। ये जो स्थान बताया हुआ है ये ये माइटोकॉन्ड्रिया की इनर मेम्ब्रेन है, ठीक है, ये आपको यहाँ पे दिखाई दे रही है। ये इनर साइड सरफेस है जिसे हम मैट्रिक्स कहते हैं, माइटोकॉन्ड्रिया की अंदरूनी सरफेस, और ये आउटर सरफेस है इनर मेम्ब्रेन की। और जैसा कि आप जानते हो कि इस आउटर सरफेस के बाहर की तरफ फिर कौन सी मेम्ब्रेन हो जाएगी, माइटोकॉन्ड्रिया की आउटर मेम्ब्रेन, क्योंकि माइटोकॉन्ड्रिया दोहरी झिल्ली युक्त कोशिका है। फिर ईटीएस के माध्यम से आपको ये भी जानकारी है कि जो इलेक्ट्रॉन युग्म है वो प्रवाहित हो रहा है इस तरह से, ये इस तरह से, और अंत में वाटर से संयोजित हो, ऑक्सीजन के मॉलिक्यूल से तक पहुंचता है और ऑक्सीजन के मॉलिक्यूल प्रोटॉन के साथ संयोजित होकर जल का निर्माण करता है। जब NADH2 का ऑक्सीकरण होता है तो दो प्रोटॉन आप ये देख सकते हैं यहाँ पे निकलेंगे, और ये प्रोटॉन भीतरी माइटोकॉन्ड्रिया की जो इनर साइड होती है उससे आउटर साइड की तरफ मूव करते हैं। तो सबसे पहले आपको ये जानकारी होनी चाहिए। अब वापस हम एक एक पॉइंट लेके ये मैं आपको समझाने का प्रयास करूंगा कि किस प्रकार जो प्रोटॉन है वो बाहर की तरफ जाते हैं, किस प्रकार प्रोटॉन प्रवणता उत्पन्न होती है और वो प्रोटॉन प्रवणता एटीपी के निर्माण के अंदर सक्षम होती है, एटीपी का निर्माण करती है। अब आप लोग देखें माइटोकॉन्ड्रिया में ईटीएस के दौरान एडीपी और इनऑर्गेनिक फॉस्फेट से एटीपी संश्लेषण की क्रिया को ही ऑक्सीडेटिव फोटोफॉस्फोराइलेशन कहते हैं। ये सिंपल परिभाषा हम लोग इसे दे सकते हैं। यह माइटोकॉन्ड्रिया की भीतरी कला में उपस्थित एटीपी संश्लेषी एंजाइमों द्वारा संपन्न होती है और इस क्रिया में जो एंजाइम होता है उसे हम क्या कहते हैं, एटीपी सिंथेटेज, या जिसे हम F zero F one A T P S के नाम से भी जानते हैं। यह एंजाइम मुख्य रूप से इस प्रक्रिया में भाग लेता है।
इसमें एफ जीरो और एफ वन है वो कपलिंग फैक्टर है। आप डायग्राम में पुनः देखें कि ये जो एंजाइम किस जगह स्थित है, आप ये देख सकते हैं। ये माइटोकॉन्ड्रिया की जो मेम्ब्रेन है, इस मेम्ब्रेन के अंदर ये जो संरचना हमने दिखा रखी है, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, ए टी पी एज या ए टी पी सिंथेटेज, जिसमें एफ जीरो जो इसका पार्ट है और एफ वन ये पार्ट है, ये दोनों पार्ट है। तो अल्टीमेटली इस मेम्ब्रेन के अंदर जो ए टी पी का निर्माण करेगा वो कौन करेगा, ए टी पी एज एंजाइम, या इसे हम ए टी पी सिंथेटेज भी कहते हैं। अब ये जो ए टी पी एंजाइम है वो दो प्रकार से व्यवहार कर सकता है। किस प्रकार से व्यवहार करेगा कि अगर ये A T P ase dehydrated stage में है तो ए डी पी और इनऑर्गेनिक फॉस्फेट से ए टी पी का निर्माण करेगा, और अगर जल के साथ जल योजित संयोजित हो जाता है ए टी पी के साथ तो ये हाइड्रेटेड अवस्था में ए टी पी को पुनः तोड़कर एडेनोसिन डाइफॉस्फेट और इनऑर्गेनिक फॉस्फेट का निर्माण करेगा। इस परिकल्पना के अनुसार ई टी एस के इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम के ऑक्सीडो रिडक्शन तथा ए टी पी संश्लेषण में विक्टोरियल संबंध होता है, जिसे हम कहते हैं सदिशात्मक, मतलब डायरेक्शन से संबंधित, तथा जिन कलाओं में यह क्रिया संपन्न होती है उन्हें कपलिंग मेम्ब्रेन कहते हैं। तो ये जो प्रक्रिया होती है ये माइटोकॉन्ड्रिया की भीतरी कला में संपन्न होती है। तो कपलिंग मेम्ब्रेन यहाँ पे कौन सी हुई, माइटोकॉन्ड्रिया की इनर मेम्ब्रेन। अब जो मेन कि एटीपी का निर्माण किस प्रकार से होता है, तो आप लोग ये देखें कि <clears throat> ये जो थ्योरी दी गई है उसके अनुसार एन ए डी एच से N A D H two से ऑक्सीजन तक ई टी एस के दौरान माइटोकॉन्ड्रिया की भीतरी कला पर प्रोटॉन प्रवणता उत्पन्न होती है और प्रत्येक इलेक्ट्रॉन युग्म के परिवहन में छः प्रोटॉन का निर्माण होता है, जैसा कि हम लोग ई टी एस में भी पढ़ चुके हैं इसको। और जो माइटोकॉन्ड्रिया की भीतरी कला की भीतरी सतह से बाहरी सतह पर स्रावित कर दिए जाते हैं। बाहरी कला और आंतरिक कला के मध्य का स्थान, मध्य का स्थान, ठीक है, भीतरी कला विशिष्ट रूप से विन्यासित होती है, जिससे प्रोटॉन केवल बाहर की ओर अभिगमन कर सकते हैं, भीतर की ओर नहीं। प्रोटॉन का जो बहिर्गमन है वो संभवतः यूबीक्विनोन के ऑक्सीकरण से या अपचयन से होता है। अब आप देखें वापस डायग्राम के अंदर, ये देखें इलेक्ट्रॉन युग्म, जैसे ये ई टी एस में इलेक्ट्रॉन युग्म प्रवाहित होता है तो इस इलेक्ट्रॉन युग्म के अंदर छह प्रोटॉन का निर्माण होगा, दो यहाँ पे, दो यहाँ पे और दो यहाँ पे। ये प्रोटॉन आप लोग देखेंगे कि इस मेम्ब्रेन से बाहर की तरफ स्रावित कर दिए जाते हैं और यहाँ पे इस मेम्ब्रेन को हम लोगों ने क्या नाम दिया, कपलिंग मेम्ब्रेन। अब जो नेक्स्ट टॉपिक है या नेक्स्ट लाइन पे वापस आते हैं हम लोग, बाहरी सतह पर प्रोटॉन संग्रहण के कारण बाहरी और भीतरी सतह के मध्य प्रोटॉन सांद्रता प्रवणता, प्रोटॉन कंसंट्रेशन ग्रेडियंट स्थापित हो जाती है, यानी बाहर की तरफ और अंदर की तरफ जो कंसंट्रेशन है प्रोटॉन की उसमें अंतर आ जाता है, जो कि एटीपी संश्लेषण के लिए आवश्यक विद्युत रासायनिक ऊर्जा उत्पन्न करती है।
यहाँ पे आप देखें कि जैसे ही प्रोटॉन बाहर की तरफ प्रवाहित होंगे तो आप लोग देखेंगे कि अंदर की तरफ जो कंसंट्रेशन है वो कम हो जाएगी और बाहर की तरफ प्रोटॉन की कंसंट्रेशन है वो ज़्यादा हो जाएगी। अब <clears throat> इस प्रकार ये जो प्रवणता उत्पन्न हुई है, ग्रेडियंट उत्पन्न हुआ है, उसके कारण प्रोटॉन मोटिव फोर्स उत्पन्न होता है, जिसके कारण प्रोटॉन पुनः भीतर प्रवेश करने कर जाते हैं तथा एटीपी एज एंजाइम एडीपी और इनऑर्गेनिक फॉस्फेट से एटीपी का संश्लेषण कर देगा। जैसे ही प्रोटॉन अंदर की तरफ जाएगा वापस, तब एटीपी का निर्माण होता है। प्रोटॉन पुनः प्रवेश करने के लिए F zero F one A T P ase, ये जो एंजाइम है, ये इस प्रकार की जो संरचना हमने मेम्ब्रेन के अंदर दिखा रखी है, उसका जो पार्ट होता है जिसे हम एफ जीरो भाग कहते हैं, में स्थित प्रोटॉन चैनल द्वारा ही प्रवेश करते हैं और यह प्रोटॉन ऑक्सीजन से क्रिया कर जल के निर्माण, जल का निर्माण है वो करते हैं। किस प्रकार से करेंगे आप यहाँ पे देख सकते हैं इस जगह, हम्म, ये देखें, ये प्रोटॉन बाहर की तरफ है। अब ये प्रोटॉन क्या करेंगे कि जैसे ही जो कंसंट्रेशन है, आप ये भी देख सकते हैं कि यहाँ हायर कंसंट्रेशन हो गई प्रोटॉन की और इस तरफ जो है ये इनर साइड की तरफ यानी मैट्रिक्स की तरफ कौन सी होगी, लोअर कंसंट्रेशन। तो ये प्रोटॉन वापस प्रवेश करने की कोशिश करेंगे, किस जगह से प्रवेश करेंगे ये आप देखें, ये हमने डॉट डॉट से इसको दिखा रखा है। तो एफ जीरो जो ए टी पी एच एंजाइम है इसका ही पार्ट है और इसे हम प्रोटॉन चैनल भी कह सकते हैं। यहाँ से प्रवेश करते हैं और अल्टीमेटली आप देख सकते हैं ये वापस अंदर की साइड की तरफ आ गए। अंदर की साइड जैसे ही प्रवेश होंगे उसी समय जो ये एंजाइम है वो ए टी पी, ए डी पी और इनऑर्गेनिक फॉस्फेट से ए टी पी का निर्माण करने में सक्षम होता है। अच्छा, दूसरी तरफ ये भी हम देख सकते हैं कि जो वाटर का मॉलिक्यूल होता है इनर मेम्ब्रेन के अंदर, वो भी बाहर की तरफ और अंदर की तरफ जो कंसंट्रेशन है उसका बैलेंस रखने का कार्य करेगा। तो इस केमियोस्मोटिक सिद्धांत के द्वारा हम लोग यह समझ सकते हैं कि इलेक्ट्रॉन का जो प्रवाह होता है वो किस प्रकार से होगा और किस प्रकार से वाटर का निर्माण होगा और किस प्रकार से एक जो फोर्स उत्पन्न होता है वो एटीपी के निर्माण के लिए सक्षम है। तो कुल मिला के इस डायग्राम के द्वारा जो हम लोगों ने यहाँ दिखा रखा है, इस डायग्राम के द्वारा केमियोस्मोटिक थ्योरी को आप लोग एक्सप्लेन कर सकते हैं। यह थ्योरी जो है वो आ, हम लोगों ने फोटोसिंथेसिस पढ़ा था, उसके अंदर जो फोटोफॉस्फोराइलेशन जिसे हम बोलते हैं उसमें और ऑक्सीडेटिव फॉस्फोराइलेशन दोनों के अंदर इस सिद्धांत के द्वारा या इस प्रिंसिपल के द्वारा, इस थ्योरी के द्वारा आप उसको एक्सप्लेन कर सकते हो। और थ्योरी के अंदर कई बार पाँच नंबर से पाँच नंबर का एक क्वेश्चन आया हुआ है कि केमियोस्मोटिक थ्योरी को आप एक्सप्लेन करें या किस प्रकार से ऑक्सीडेटिव फॉस्फोराइलेशन को आप एक्सप्लेन करेंगे, किसी एक सिद्धांत के द्वारा समझाएं। धन्यवाद।